Good morning students, welcome to my channel Dreams Make Real. बच्चों, आज मैं आप लोगों को आपकी सेवेंथ क्लास की सामाजिक विज्ञान भूगोल से आपकी कार्यपत्रक number two, worksheet number two, जिसकी तिथि 9 अप्रैल 2021 रहेगी। बच्चों, विद्यार्थी का नाम, अपना नाम और यहाँ अपनी कक्षा अध्यापक का नाम आप लोग डालेंगे। आज हम पढ़ेंगे पर्यावरण के बारे में। तो बच्चों, प्राकृतिक पर्यावरण में हमारा क्या क्या आता है? स्थलमंडल, जैवमंडल, वायुमंडल और जलमंडल। आपको याद रखना है कि प्राकृतिक पर्यावरण अगर आपसे पूछने लगे कोई कि इसके कितने चरण होते हैं, तो आपको बताना है स्थलमंडल, जैवमंडल, वायुमंडल और जलमंडल। चलिए अब <clears throat> सबको अलग अलग पढ़ लेते हैं। स्थलमंडल क्या होता है? पृथ्वी की ठोस पपटी या कठोर ऊपरी परत को स्थलमंडल कहते हैं। यह चट्टानों एवं खनिजों से बना हुआ होता है एवं मिट्टी की पतली परत क्या होता है बच्चों? मिट्टी की पतली परत से और मिट्टी की पतली परत से ढका हुआ होता है, चट्टानों से बना हुआ होता है और मिट्टी की पतली परत से ढका हुआ होता है। यह पहाड़, पठार, मैदान, घाटी आदि विभिन्न स्थलाकृतियों वाला विषम धरातल होता है। ये स्थलाकृतियाँ महाद्वीपों के अलावा महासागर की सतह पर भी पाई जाती है। कौन कौन सी स्थलाकृतियाँ? पहाड़, पठार, मैदान, घाटी। ठीक है, चलिए स्थलमंडल वह क्षेत्र है जो हमें वन, कृषि एवं मानव बस्तियों के लिए भूमि, पशुओं को चरने के लिए घास स्थल प्रदान करता है, क्योंकि ये सब पृथ्वी के भूभाग पर ही होता है, स्थल मंडल पर ही होता है। देखो बच्चों, वायुमंडल जहाँ पर हवाई जहाज चल रहे हैं, है ना, वायु से घिरा हुआ होता है वायुमंडल। जलमंडल, जैवमंडल ये पता ही है आपको, और जलमंडल जल जलीय भाग होता है, और स्थलमंडल जहाँ पर लोग वन, कृषि, है ना, और सारा हमारा यातायात चलता है, हम लोग रहते हैं स्थल मंडल पर, खेती होती है, तो ये स्थल मंडल होता है। वह खनिज संपदा का भी एक स्रोत है। तो अब कुछ प्रश्न पूछे गए हैं नीचे, आ, उनको हमें सही करके लिखने हैं। ब्रैकेट में ही इन्होंने उसके आंसर भी दिए गए हैं, लेकिन हमें उसको सही करके लिखना है। पृथ्वी का ठोस भाग जो मैंने अभी आपको बताया है, किसको कहते हैं? स्थल मंडल। यह चट्टानों से मिलकर बना हुआ होता है और मिट्टी की पतली परत से घिरा हुआ होता है। समुद्र द्वारा आपस में कटे भूभाग को क्या कहते हैं बच्चों? महाद्वीप। आप लोग ऐसे ही करना कॉपी में, आ, हर एक नंबर डालना पृथ्वी का ठोस भाग और फिर उसके आगे लिख देना स्थलमंडल, फिर नंबर टू डालना समुद्र द्वारा आपस में कटे भाग, फिर लिखना महाद्वीप डैश करके, फिर नंबर थ्री पे डालना पृथ्वी का बड़ा जल स्रोत क्या होता है? सबसे बड़ा जल स्रोत होता है हमारा महासागर।
जहाँ से हमें जल मिलता है। पृथ्वी के सतह पर बहुत ऊँचे बहुत ऊँचे उठे भाग को क्या कहते हैं? जो बहुत ऊपर ऊपर उठे रहते हैं, पर्वत, है ना? और सपाट और चौड़ी भूमि को क्या कहते हैं? मैदान। क्योंकि मैदान ऊपर उठे नहीं होते, अगर मैदान ऊपर उठे होंगे तो लोग बाग खेती कैसे करेंगे? तो मैं पर्वत तो ऐसे होते हैं, लेकिन मैदान जो होते हैं बिल्कुल चौड़ी और सपाट भूमि होती है। ऊंचाई पर स्थित फैली हुई समतल भूमि क्या होती है बच्चों? पठार। और दो पहाड़ों के बीच का रास्ता क्या होता है? घाटी। ठीक है, तो आपको समझ में आ गए होंगे। आप अच्छे से ब्लैक पेन का यूज़ करते हुए, ब्लू पेन का यूज़ करते हुए अपना अच्छे से काम करना और मैडम को सेंड कर देना। लेकिन हाँ, मेरे लिए आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। साथ ही आपको कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध जंग में सुरक्षित रहने के लिए मास्क जरूर पहनना है, क्योंकि आपको पता है कि कोरोना भी ख़त्म नहीं हुआ है, आपके स्कूल अभी रीओपन नहीं हुए हैं, तो इसलिए आपको सुरक्षित रहना है। थैंक यू बच्चों।